कॉंग्रिस के नेता राहूल गांधी का लंडन से अटैक लगातार जारी है कैम्रेज उनिव Edwardsity के बाद अब लंडन में Indian Journalist Association के सामने राहूल गांधी ने फिर से लोक्तंतर को खत्रे में बताया है राहुल गांधी ने फिर कहा है कि भारत का लोगतंत्र खत्रे में है और डेमोक्रेसी की दुहाई देने वाले बड़े देश कुछ नहीं कर रहे है इंडियन जर्नलिस्ट एसोसियेशन के एक कारिकरम के दौरान राहुल गांधी ने एक बार फिर संग और बीजेपी पर जम कर हमला बोला इस दौरान राहुल गांधी ने कहा कि हम बीजेपी और आरेसेस के खिलाफ लड़ रहे हैं राउल गांदी इतने पर नहीं रुके, उन्होंने कहा कि BJP और RSS ने सरकारी संस्थाओं पर कब्जा कर रखा है, हमारे लोकतांत्रिक धांचों पर बर-बर थमले किये जा रहे हैं। आप मधु मक्ही का पालन करते हैं क्या, अगर ऐसा है तो आप अमने शहद को एक करोड़ फ्रीडम मैप के जो गराहक हैं, उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं। और अब लंदन में इंडिया जोनलिस्ट असोसेशन का करिक्रम। रहुल गांधी ने 24 का चुनाव जीतने के लिए फिर विदेशी मीडिया को हत्यार बना लिया है। Cambridge University हो या फिर लंदन, उनके जबान पर नफरती बयानों के अलावा कुछ नहीं जरक रहा। I will never do it. Of course, the BJP like to twist what I say. That's fine. And the media likes to sort of play it up. I mean, it gives you TRPs and all. But the fact of the matter is, the person who defames India when he goes abroad is the Prime Minister of India. देश में भारत जोडो यात्रा निकालने के बाद राहूल गांधी, देश के लोगों से बात करने के भजाए, एक बार फिर विदेश में भारत की छवी पर बट्टा लगाने पहुँच गए हैं. देश में विपक्षी पार्टियों को तवज्जो न देने वाले राहूल, विदेश में बैठ कर दोहसर चॉबीस में विपक्ष का एजंडा बता रहे हैं. The opposition is very much capable of having this discussion and resolving it. We are also it's important to understand and particularly for the foreigners here that the opposition in India is no longer fighting a political party. This is something that you say BJP, well that's not who लंदन में इंडिया जॉलिस असोसीशन के कारिक्टर में राहूल गांधी के जबान पर एक बार फिर वही देश विरोधी एजंडा था राहूल गांधी ने आरोप लगाया कि BJP और RSS देश में नफरत फेरा रही है राहूल गांधी ने सवरकर की एक किताब का जिक्र करते हुए संग पर सीधा हमला बोला अगर मुझसे कमजोर है तो मैं अपने पांच-दस मिंत्रों के साथ उसको पीट दूंगा मगर अगर वो RSS वालों से तकड़ा है तो भी भाग जाते हैं और सावरकर ने अपनी किताब में लिखा है अगर आपने पड़ी हो उनके किताब है उसमें लिखा कि एक दिन उन्हों ने और उनके पांच-छे मिंत्रों ने एक मुसर्मान व्यक्ति को पीटा और उस दिन उनको बहुत खुश हुए खुशी हुए तो देखिए अगर पांच लोग एक आदमी को बेटते हैं और फिर उनके से किसी एक मियक्ति को बड़ी खुशी हो दिए राहूल गांधी जब पाने पी पी कर मोधी सरकार को कोस रहे थे उसी दोरान एक पत्रकार ने राहूल गांधी को इंदरा गांधी की याद दिलागर सवाल पूछा Now you are being constantly attacked in the Indian media for your Cambridge lecture. I hope that you will take some lesson from what Mrs. Indra Gandhi said because I am your well-wisher and I'd like to see you become Prime Minister of India. What's your question? There is no question. So my question is, please ask your question otherwise. In nine years that BJP has been in power, in your opinion, has Modi done anything good for India at all? I answered this question a few days ago. I think the RSS and the BJP are attacking the foundation of our country, attacking the democratic institutional structure of our country. Rahul के निशाने पर केवल P.A. Modi ही नहीं है, बलके विदेश मंत्री S. J. Shankar भी है. Rahul ने विदेश मंत्री को समझ पढ़ाने के सीख दी थी. अब फिर से हमला बोला. No single inch of land has been taken and this has destroyed our negotiation position, right? Because our negotiators are being asked, what's the fuss about? Your Prime Minister says that no land has been taken. So that's one aspect of it. The other aspect of it which I keep saying is India needs to be very, very careful with what the Chinese are doing at the border. The Chinese are acting in a hostile manner, in an aggressive manner and we need to be very, very careful. And I've been stating that again and again. I don't think the penny has dropped in the government and I think there is a risk as usual. भारत से करीब 6,000 किलोमेटर दूर लंदन में बैठकर, राहूल गांधी भारत और चीन के रिष्टों पर देश को सीख दे रहे हैं. The Congress Party's policy on China is very clear. We do not accept anybody entering our territory and pushing us around and bullying us. It doesn't matter who they are, that's not acceptable to us. And what has happened is that the Chinese have entered our territory. Freedom Map से सीख कर आप मदुमक्खी का पालन करते हैं क्या? अगर ऐसा है तो आप अपने शहद को एक करोड़ Freedom Map के जो गराहक हैं, उने बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं. रहूल गांधी ने लंदन में बैटकर BJP और RSS पर अपना ज्यान बगहरा, तो दिली से BJP ने भी रहूल गांधी को करारा जवाब दिया. आप सोच के देखे हिंदुस्तान को डैमेज करने के लिए, तो डिस्ट्रॉइ दे फैब्रिक ओफ इंडिया, राहूल गांधी और गांधी परिवार किस कद तक नीचे गिर सकता है? राहूल गांधी लंदन में बैटकर, BJP और RSS को दुनिया का सबसे दमनकारी संगठन साबित करने में लगे हुए थे. BBC के Income Tax Survey को भी राहूल गांधी BJP और संग का एजेंडा करार दे रहे है. Google Play Store या App Store पर.